Punjab के फगवाड़ा में SHO की मिनी लॉकडाउन के दौरान रूटीन गश्त पर निकले थे। इसी दौरान एक सब्जी वाले से दबंगई दिखाना SHO को भारी पड़ गया। SHO की गुंडागर्दी का वीडियो सोशल मीडिया में काफ़ी तेज़ी से वायरल होने के बाद Punjab Police के DGP Dinkar Gupta ने तुरंत प्रभाव से SHO को सस्पेंड कर दिया है। Punjab के कपूरथला में फगवाड़ा थाना क्षेत्र के SHO Navdeep Singh police team के साथ गश्त पर निकले थे। इसी दौरान वह दुकानें बंद करा रहे थे और भीड़ हटा रहे थे। सरकार द्वारा सब्जी मंडी न लगाने का आदेश है, तभी उन्होंने बिना कुछ कहे एक सब्जी वाले की दुकान पर मिर्च से भरी टोकरी पर लात मार दी। भले ही फिल्मी स्टाइल में सिंघम बनने की कोशिश नवदीप सिंह ने की थी, लेकिन अब उन पर यह एक्शन भारी पड़ गया। वीडियो वायरल होने के बाद लगातार क्षेत्र में इनकी कृत्य की निंदा की जा रही है। इसके साथ ही लोगों ने ट्विटर पर डीजीपी से SHO की शिकायत की, जिसके बाद डीजीपी ने नवदीप सिंह को सस्पेंड कर दिया है। वहीं ट्विटर पर कुछ लोगों का ये भी कहना है कि SHO Navdeep Singh ने सब्जी की टोकरी पर लात नहीं बल्कि गरीब के पेट पर लात मारी है। आप भी देखें ये वीडियो किस तरह से SHO Navdeep Singh ने एक सब्जी की टोकरी पर लात मारी थी।
कोई नहीं, कार।